दोस्तों, आज हम बात करेंगे अमूर कार्प मछली की। यह मछली किसानों के लिए एक वरदान साबित हो सकती है। यह मछली किसान भाइयों के लिए बहुत फायदेमंद है। इसके पालन से न केवल उनकी आमदनी बढ़ती है, बल्कि यह उनके जीवन स्तर को भी सुधारती है। यह मछली तालाबों और झीलों में आसानी से पाली जा सकती है। इसके लिए ज्यादा तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती। अमूर कार्प कम मेहनत में अच्छा मुनाफा देती है। इसके पालन में खर्च भी कम आता है और यह जल्दी बढ़ती है। यह मछली शाकाहारी होती है। इसे पालने के लिए महंगे आहार की जरूरत नहीं होती। यह पानी में उगने वाले पौधे और शैवाल खाती है। इससे तालाब में पानी की गुणवत्ता भी बनी रहती है। इससे तालाब साफ रहता है। तालाब की सफाई पर खर्च भी कम आता है। अमूर कार्प पालन से किसानों की आमदनी बढ़ सकती है। यह मछली जल्दी तैयार हो जाती है और बाजार में अच्छे दामों पर बिकती है। यह मछली बाजार में अच्छे दामों पर बिकती है। इससे किसानों को अच्छा मुनाफा होता है। इसलिए अमूर कार्प पालन किसानों के लिए एक सुनहरा अवसर है। यह न केवल आर्थिक रूप से लाभदायक है, बल्कि पर्यावरण के लिए भी फायदेमंद है। अमूर कार्प की सबसे बड़ी खासियत है इसकी तेजी से बढ़ने की क्षमता। ये मछली कुछ ही महीनों में बाजार में बेचने लायक आकार प्राप्त कर लेती है। तेजी से बढ़ने का मतलब है कम समय में ज्यादा मुनाफा। किसान भाई साल में दो बार अमूर कार्प की फसल ले सकते हैं। इससे उनकी आमदनी दोगुनी हो सकती है। कम समय में ज्यादा मुनाफा कमाना हर किसान का सपना होता है। अमूर कार्प ये सपना पूरा करने में मददगार साबित हो सकती है। अमूर कार्प की देखभाल करना बहुत आसान है। यह मछली पालन के लिए एक आदर्श विकल्प है, खासकर उन किसानों के लिए जो कम मेहनत में अधिक मुनाफा कमाना चाहते हैं। ये मछली किसी भी प्रकार के पानी में आसानी से रह सकती है, चाहे वह ताजे पानी का तालाब हो या फिर किसी अन्य प्रकार का जलाशय। अमूर कार्प हर जगह अच्छी तरह से पनपती है। इसे ज्यादा देखभाल की जरूरत नहीं होती है। किसान को बस नियमित रूप से पानी की गुणवत्ता की जांच करनी होती है और मछलियों को समय-समय पर खाना देना होता है। बस पानी साफ होना चाहिए और उसमें पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन होनी चाहिए।
ऑक्सीजन की सही मात्रा मछलियों के स्वास्थ्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। किसान भाई तालाब में थोड़ी सी मेहनत करके अमूर कार्प को स्वस्थ रख सकते हैं। इसके लिए उन्हें महंगे उपकरणों की भी जरूरत नहीं होती है। कम मेहनत और ज्यादा मुनाफे का ये एक बेहतरीन विकल्प है। अमूर कार्प की खेती से किसान अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। अगर आप मछली पालन शुरू करना चाहते हैं तो अमूर कार्प आपके लिए सबसे अच्छा विकल्प है। यह मछली पालन की दुनिया में एक सफल शुरुआत करने का एक शानदार तरीका है। अमूर कार्प अलग-अलग तरह के मौसम में आसानी से रह सकती है। यह मछली अपने अनुकूलन क्षमता के कारण हर मौसम में जीवित रह सकती है, चाहे वह गर्मी हो, सर्दी हो या बरसात का मौसम हो। यह मछली ठंडे और गर्म दोनों ही तरह के पानी में जीवित रह सकती है। इसकी सहनशीलता इसे विभिन्न तापमानों में भी पनपने की अनुमति देती है, जिससे यह मछली पालन के लिए एक आदर्श विकल्प बन जाती है। यह भारत के लगभग सभी राज्यों में पाली जा सकती है, चाहे उत्तर भारत की ठंडी जलवायु हो या दक्षिण भारत की गर्म जलवायु। अमूर कार्प हर जगह सफलतापूर्वक पाली जा सकती है। किसान भाइयों को मौसम की चिंता करने की जरूरत नहीं है। वे बिना किसी चिंता के साल भर मछली पालन कर सकते हैं और हर मौसम में अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं, चाहे सर्दी हो या गर्मी। अमूर कार्प हर मौसम में अच्छा मुनाफा देती है। इसकी उच्च उत्पादकता और कम देखभाल की आवश्यकता इसे एक लाभदायक विकल्प बनाती है। ये मछली पालन को एक सुरक्षित और लाभदायक व्यवसाय बनाती है। इसके पालन से किसानों को स्थिर और निरंतर आय प्राप्त होती है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। यह किसानों को साल भर आमदनी का जरिया प्रदान करती है। अमूर कार्प की निरंतर उपलब्धता और बाजार में इसकी मांग इसे एक स्थायी और लाभदायक व्यवसाय बनाती है। अमूर कार्प की बाजार में बहुत मांग है। ये मछली अपने स्वादिष्ट मांस के लिए जानी जाती है। ये प्रोटीन और ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होती है। ये सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होती है। डॉक्टर भी इसे खाने की सलाह देते हैं। बाजार में इसकी बढ़ती मांग किसानों के लिए एक सुनहरा अवसर है। वे अमूर कार्प पालकर अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। अमूर कार्प पालन में निवेश के मुकाबले मुनाफा बहुत अच्छा है। ये मछली कम लागत में पाली जा सकती है। इसके भोजन और देखभाल पर ज्यादा खर्च नहीं आता है। किसान भाई कम निवेश में मछली पालन शुरू कर सकते हैं। अगर आप खेती के साथ-साथ कोई और व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो अमूर कार्प पालन आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। ये आपको आर्थिक रूप से मजबूत बना सकता है।